अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, टॉपिक का नाम है mechanism of transpiration pull in cohesion tension theory. ये बहुत ही छोटा सा टॉपिक रह गया था कोहेशन tension theory, जो कि मैंने अपलोडेड टॉपिक कर लिया है। इसके बाद ये छोटा सा टॉपिक है, इसको देखिए ज़रा ये होता क्या है। ट्रांसपायरेशन के बारे में आपको पता है कि एवेपोरेट होना वाटर का from aerial parts of plant specially through stomata. Stomata के जैसे पानी का निकलना, जो कि एरियल पार्ट है, ऊपर वाले पार्ट मतलब कि पत्तों से पानी का निकलना, एवेपोरेट होना, देयर को ट्रांसपायरेशन है। अब जब ट्रांसपायरेशन हो जाती है तो आपको पता है पत्तों के अंदर पानी की कमी आ जाती है, पत्तों के सेल के अंदर पानी की कमी आ जाती है, और वो मेरे बच्चे जाइलम से मांगता है, और वो जाइलम किसका बेटा, तने का जाइलम, स्टेम का जाइलम से वो मांगता है। जब स्टेम के जाइलम से पानी चला जाता है तो वो जाइलम जो सा होता है स्टेम का, वो नीचे से पानी को मांगता है। फिर ऐसी फोर्स जनरेट होते हैं जिससे पानी नीचे से ऊपर की तरफ मूव करता जाता है, इसको कहते हैं ट्रांसपायरेशन पुल। तो ट्रांसपायरेशन पुल का मतलब क्या, water pulling force during transpiration. Transpiration के दौरान पानी को खींचने वाली जो ताकत या फोर्स जो लगती है, देर को transpiration पुल है। होता क्या, सुनिएगा जरा। Day time absorption of light होती है। प्लांट क्या करता है, प्लांट के पत्ते क्या करते हैं, लाइट को अब्जॉर्ब करते हैं। जब लाइट को अब्जॉर्ब करते हैं तो टेम्परेचर उसका बढ़ जाता है। टेम्परेचर जब बढ़ जाएगा तो ट्रांसपायरेशन होगी, पत्तों के अंदर से पानी बुखारात की शक्ल में बाहर निकलेगा। जब पानी बुखारात की शक्ल में बाहर निकलेगा तो डिक्रीज़ हो जाएगा वाटर पोटेशियम इन मीजोफिल। तो पत्तों के मीजोफिल के अंदर वाटर की क्वांटिटी कम हो जाएगी, डिक्रीज़ हो जाएगा वाटर पोटेशियम इन मीजोफिल। जब पानी कम हो जाएगा तो मेरे बच्चे फ़ौरन क्या होगा, ऑस्मोसिस होगा वाटर का। पानी जो कि ऑस्मोसिस के ज़रिए से वाटर मेरे बच्चे मूव करेगा from xylem to mesophyll. Xylem से मेरे बच्चे पानी जो है वो मीजोफिल सेल के अंदर जाना स्टार्ट कर देगा। जब वो मीजोफिल सेल के अंदर जाएगा तो आप ये देखेंगे जो वाटर के मॉलिक्यूल्स है वो अटैच होते हैं विद ईच अदर, वो एक दूसरे के साथ अटैच होते हैं। और जब वो मेरे बच्चे मूव करेगा तो वाटर मेरे बच्चे पुल्ड होगा अपवर्ड, नीचे से ऊपर की तरफ आएगा। ये सारा जो फिनोमिना होता है ये कोहेशन tension theory के अंदर जो हम बयान करते हैं, ये बेसिकली कौन करवाता है बेटा, transpiration पुल है जो बनता है। कब बनता है बेटा, ट्रांसपायरेशन के ज़रिए से बनता है। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज़।